दोस्तों, स्वागत है आप सबका Papa Construction में। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Varanasi Airport के Runway एक्सपेंशन के बारे में। Varanasi Airport इंडिया का फर्स्ट एयरपोर्ट होगा जहां Runway के नीचे से highway क्रॉस करेगा या फिर highway के ऊपर से Runway होगा, आप कुछ भी कह सकते हैं। Varanasi Airport के Runway को एक्सपेंड करने का काम काफ़ी पहले से ही पेंडिंग था, because airport के एक तरफ रेलवे लाइन है तो दूसरी तरफ highway, यानी कि Runway को किसी भी तरफ एक्सपेंड नहीं किया जा सकता है। इसीलिए वाराणसी में भी एयरक्राफ्ट ब्रिज बनाया जाएगा, जैसे सिंगापुर, शिकागो और लंदन जैसे एयरपोर्ट पर बना हुआ है। Runway के अलावे Varanasi Airport में नया टर्मिनल बिल्डिंग भी बन रहा है, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है ये वीडियो। प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। ये है Varanasi Airport या फिर लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट वाराणसी, और इस एयरपोर्ट के Runway की लेंथ है 2743 मीटर और इस Runway को बढ़ाकर 4075 मीटर किया जाना है ताकि इस एयरपोर्ट से बोइंग और दूसरे बड़े एयरक्राफ्ट आसानी से ऑपरेट हो सके। लेकिन इसका Runway एक्सपेंड करना इतना आसान नहीं है, because Runway के पूरब साइड में रेलवे लाइन है जबकि पश्चिम की साइड में highway है। ये रेलवे लाइन है और यहाँ पर बाबतपुर रेलवे स्टेशन है, इसीलिए इस Runway को पूरब की तरफ तो नहीं एक्सटेंड किया जा सकता है। Runway के दूसरी तरफ highway है, तो काफ़ी पहले ही प्लान किया गया था कि highway को यहाँ से डाइवर्ट करके इसके अलाइनमेंट को मोड़ दिया जाएगा, लेकिन एनएचएआई ने ऐसा करने से पहले मना कर दिया था। अभी Varanasi Airport का Runway छोटा होने के कारण इस एयरपोर्ट से बोइंग और दूसरे बड़े एयरक्राफ्ट ऑपरेट नहीं हो पाता है, लेकिन ये एक इम्पोर्टेंट एयरपोर्ट है और इस एयरपोर्ट में ट्रैफिक भी काफ़ी ज़्यादा है। इसीलिए एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया और एनएचएआई ने मिलकर इसका सॉल्यूशन निकाला कि जहां पर highway क्रॉस कर रही है वहां पर एयरक्राफ्ट ब्रिज बनाया जाएगा। एयरक्राफ्ट ब्रिज दुनिया भर में कई सारे एयरपोर्ट पर बना है। एयरक्राफ्ट ब्रिज हाईवेज, रेलवेज या फिर वाटरवेज के ऊपर भी बनाया जाता है। जैसे ये नीदरलैंड में एम्स्टर्डम एयरपोर्ट है, जहां पर कनाल यानी कि नहर के ऊपर एयरक्राफ्ट ब्रिज बनाया गया है। इसी तरह से लंदन के हेथ्रो एयरपोर्ट पर भी Runway के नीचे से टनल बनाकर एंट्री वे बनाया गया है। ऐसे ही कई सारे और एयरपोर्ट पर दुनिया भर में एयरक्राफ्ट ब्रिज बनाया गया है, लेकिन इंडिया में अभी तक ऐसा एयरक्राफ्ट ब्रिज नहीं बना है किसी भी एयरपोर्ट पर। Varanasi Airport में Runway को बढ़ाने के लिए एन एच थर्टी वन के 650 मीटर के हिस्से में टनल यानी कि सुरंग बनाया जाएगा, यानी कि नीचे highway होगा और ऊपर होगा Runway. Varanasi Airport में Runway सहित पूरे एयरपोर्ट का विस्तार किया जाएगा। एक नया टर्मिनल बिल्डिंग भी अंडर कंस्ट्रक्शन है।
नया टर्मिनल बिल्डिंग 58,691 स्क्वायर मीटर एरिया में बन रहा है। नए टर्मिनल बिल्डिंग की कैपेसिटी 4.5 मिलियन यानी कि 45 लाख पैसेंजर पर ईयर की होगी। Runway एक्सपेंशन और new terminal बिल्डिंग का काम 2024 तक कंप्लीट हो जाएगा। Varanasi airport के विस्तार के लिए 370 एकड़ जमीन का अधिग्रहण किया गया है, यानी कि 2024 तक Varanasi airport एक वर्ल्ड क्लास एयरपोर्ट हो जाएगा। साथ ही इंडिया का एकमात्र यूनिक एयरपोर्ट होगा जिसमें एयरक्राफ्ट ब्रिज बना होगा। आई होप कि आप सबको आज का ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। आप इस वीडियो को लाइक करके दूसरों के साथ भी शेयर कीजिए और अगर किसी दूसरे प्रोजेक्ट के बारे में आप डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए।